आपके पास Vivo Y 18 है, 18 Plus है, E है, I है, कोई भी फोन है, तो यहाँ पे आप Press and Hold की Problem कैसे Fix कर सकते हैं, Power बटन से इसे Switch Off करने की कोशिच करते हैं, तो यहाँ पे आपका Google Assistant अगर Activate हो जाता है, Power Off का Option नहीं आता है, इस Step से तो इसको आप कैसे Fix कर सकते हैं, तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस Step से Option आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, आपको यहाँ पे Option मिलेगा, Shortcut and Accessibility क्लिक कर लेंगे, और यहाँ पे Press and Hold Power बटन क्लिक कर लेंगे, और यहाँ पे यह Google Launch सेलेक्टिड होता है, तो आपका Power बटन दबाने के साथ, आपका Google Assistant इस Step से शो होता है, ठीक है, तो यहाँ पे Switch of Option के लिए यह वाला सेलेक्ट कर लेंगे, Emergency Menu, और Back कर लेंगे, तो आप Power बटन दबाएंगे, तो Switch of का Option और स्टिरी स्टाइट का Option आपको शो करेगा, तो इस Step से Switch of Problem fix कर सकते हैं, मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार,